जैहिंद वेलकम टू विजेपाथ एजुकेशन पालंपूर एक वार फिर से आप सभी का स्वागत है पीजेटी की सीरिज में तो पीजेटी का एक्जाम कंड़क्ट करवाया गया हिंदी के लिए 7 अप्रयाल 2024 को उसका फर्स्ट पोर्शन मैंने आपको कवर करवा दिया है था बीएड पोर्शन के 20 questions पूछे गए थे उसको मैंने complete आपको answer की उसकी provide करवा दी गई थी आज next part में लेके आया हूँ इसका next section हम cover करेंगे हिंदी के section को जिसमें कुछ questions को हम discuss कर लेते हैं जल्दी से उसकी answer की जो है वो हम जान लेते हैं तो first 20 questions की detailed video जो है वो मैंने विजपत education के official youtube channel के उपर upload करवा दी गई है वीडियो के description में आपको उसका link भी मिल जाएगा वहां से भी आप इसको check कर सकते हैं तो first 20 questions मैंने cover करवा दिये थे अब next questions को जो है वो हम discuss कर रहे है question number 21 से जो है वो इसकी starting की जा रहे है 21 जो है उसमें पूछा गया था question नई समिक्षा ने अपनी समिक्षा के केंदर में क्या रखा था तो इसका right answer रहेगा option number B कृती को option B इसका सही answer है next 22 question है रस चर्चा के अंतरगत नवा रस कौन सा है तो शांत जो है वो इसका right answer रहेगा option number C लड़के 23 question है लड़के उसके कुछ खिंचे-खिंचे से रहते थे तो किसके लिए किसी की मा ने किसी की नानी किसी की बुवा ने आदी ने घीसा से दूर रहने की नितात अवश्यक्ता उने कान पकड़ कर समझा दी थी तो इसमें मुख्य संकेत क्या बताया गया था तो इसमें मुख्य संकेत option D था पिता जी की मृत्यू के बाद एक वर्ष बाद घीसा के पैदा होने के अपबाद का तो उसको जो है वो थोड़ा गलत माना जाता था option D इसका सही answer है next question 24 काफी motivation से question पूछा गया है दसरत मांची के जीवन का अधारिक उपन्यास किया है उन्होंने पहाड को खोद के जो है वो आपने इनकी स्टोरी जो है वो सुनी होगी YouTube के उपर भी काफी trending पे रहती है motivation के लिए इनका example दिया जाता है कि जब इनकी बाइफ जो है वो बिमा बनाया था next 25th question है इसमें कविता संग्रे केदारनाथ सिंग जी के हैं कौन से कविता संग्रे केदारनाथ सिंग जी के हैं तो इसका right answer option number C रहेगा यहां से देखो स्रिष्टी पर पहरा cycle अकाल में सारस तालसता है option C इसका बिलकुल सही answer रहेगा next 26th question बरतनी की द्रिष्टी से गलत है तो बरतनी की द्रिष्टी से ज्योत्सना यहां पे जो है वो गलत है option D सही answer है next 27th रामचरित मानस के उत्तरकांड में तुलसी के अनुसार रामचंदर के राज में जीतो सब्द सुनाई देता है इसका 27th का right answer वैसे तो इंदरियों के प्रति और मन के प्रति दोनो है यहां पे थोड़ा सा question में doubt लग रहा अगर आपको इसका right answer पता तो जरूर आप comment कीजिएगा next question number 29 भरत मुनी के रस सूत्रों के ब्याख्यान कारों में किसने भावे कत्व बेपार की परिकल अपना की थी तो 29th का B answer है भटनाएक इसका बिल्कुल right answer रहेगा next easy question था फू तो time के according manage करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है लेकिन जिसने split method options को हटाने का अगर काम की है due to option से अगर उसने सही answer निकाला तो फिर तो उसकी बल्ले-बल्ले हो गी है तो फूख फूख पर कदम रखना इसका जो right answer रहेगा 30 का वो option number C है सोच समझ कर कदम रखना उसे कहा option number C ताल ले चंद और स्वर पर असधारण अधिकार अगला प्रशन 32 राम चिंदर शुकर ने हिंदी साहित्य का इतिहास में हिंदी की पहली कहानी के निर्धारण है तो किस पत्रिका में परकाशित कहानियों को चुना था इसका right answer रहेगा सर्स्वती option number B अगला प्रशन है 33 कौन सजीवन जीवनी कार युगम सही है युगम के बारे में अब इसमें statement वाले question थोड़े से कम थे 33 का right answer option से रहेगा कलम का मजदूर बै मदम मदन गुपाल ये बिलकुल सही है अगला प्रशन 34 येजी था हिंदी मात्री भाषा वाला राज्य नहीं है जो नया राज्य बना है तो तेलंगा ना बना है 2014 में ये हिंदी का राज्य नहीं है option B right answer रहेगा fantasy का उप्योग करने वाले पर सिद्ध कभी कौन से है तो गजनन माध मुक्ति बोध option C 35 का right answer रहेगा ये fantasy का उप्योग करने के लिए famous कभी जो है वो माने जाते next 36 साहित्य अकादमी से प्रचना है तो 36 का right answer रहेगा option number B अमरकांत अगला प्रशन है 37 अंधेर नगरी के विशे में असंगत कथन कौन सा है तो असंगत कथन 37 का option number D यहाँ पर right answer रहेगा 37 का इसकी प्राए भाशा प्राए पात्रों के स्तर के अनुकूल पढ़ती है option D right answer next 38 question है अप भरंश की नहीं है वो है बेंजन लोप next 39 question है इसमें थोड़ा सा doubt है इसलिए अभी इनको hold पे रखते हैं जो भी doubted वाले question है उनको next section में हम जरूर cover करेंगे next question है 40 question सकी संपरदाय एक शाखा है तो इसका जो right answer रहेगा वो option number C है निमबार्क संपरदाय की I hope यहाँ तक आपके जितने question है वो सारे सही हो next question है question number 41 वर्ट्सवर्थ काभ्य भाशा के संधर में पक्षधर नहीं थे तो इसका जो right answer रहेगा वो option A है अभिजात बरक की भाशा का option A बिल्कुल सही answer है next 42 question है बाके में बरतमान कालिक कृदिंत के अतिश्टा का परकाशन होता है देखिए यहाँ पर थोड़ा सा doubt मेरे को लग रहा है इस question में इसको भी हम next section में जरूर कवर करेंगे थोड़े से basic to high level के question भी पूछे गए थे तो थोड़ी उनकी answer की को clarify करने के लिए यहाँ पर हमें भी थोड़ा सा time लगता है बाकी depend करता है इसकी official answer की के उपर लेकिन जो doubt वाले question उनको आप cover जरूर करूंगा next 43 है उदे परकाश की कहानी कौन सी है तो पीली छतरी वाली लड़की यह सारा NCRT के book से ही आपको पूछा गया 44 अमरित विक्ती के लिए अनुप्रियुक्त शब्द क्या है तो option C पून प्रक्य इसका right answer रहेगा next 45 अंधा यूग में अपने अस्थित्व के अर्थ को क्रमशा खोने वाला निर्पेक्ष सत्य का प्रतीक पातर है इसका right answer रहेगा C यूद्सू option C right answer next 46 है जहां तहां दगने लगी साशन की बदूक दोहे की प्रत्थम पंगती है 46 का right answer option number A रहेगा खड़ी हो गई चौपकर कंकालों की हूग 47 लिमिल लिखित में से अंतरगत आता है इसका right answer रहेगा 47 का option B करमधारे करमधारे समास के अंतरगत आता है 48 है बापसी कहानी में रिटायर होकर उत्सा से घर बापस आए गजा धर बाबू चीनी मिल में नोकरी करने चले जाते हैं तो यह एक story है बुक में दी गई है और इसका जो right answer 48 का option यहां प इसका right answer है बाकी depend करता है इसकी official answer की के उपर next 49 question है इसमें थोड़ी सी मिस्टेक लग दी है इसलिए इसको अभी hold पे रखते है next 50 question है 50 मैं पूछा गया था श्रोता को आश्वस्त और प्रभावित करने के साथ साथ आतम शक्ति और आतम परितोष की ब्यंजना में किस वाक् काम करा दूंगा next 51 है इदगाह कहानी में चित्रित वैशम्मी की दृष्टी से असंगत युगम है तो इसका right answer रहेगा next c option भारती संस्कृति पाश्चत्य संस्कृति next 52 यहां पे एक paragraph दिया गया था उसमें बताना था कि उरवर्षी में उप्युक्त कथन है कौन सा कथन है 52 का right answer option c रहेगा उरवर्षी का ही कथन है यह काफीजी question था next 53 है कभी पुष्पंद का समंध किस से है यह जैन साहित्य से related है 53 का option b right answer रहेगा next 54 सुंदर्यों पासक उपनियास के लेखक कौन है तो 54 का right answer option d रहेगा व्रजनंदर्न सहाय next 55 सरंचनाबाद किया धार्शिला कि इसने रखी थी इसका right answer a रहेगा फर्दिनेंड द सरेश्यूर ने option a सही आंसर है next आई ए रिचर्ड के द्वारा काब्य का उदेश्य क्या है तो 56 का right answer option d रहेगा आवेगों की विशानती तो next question 57 है मैं राजभवनों से डरती हूं क्यूंकि उनके लोब से मनुष्य इस चीज को शो करता 57 का option b रहेगा पर्वतेश्वर के प्रती ब्यंग नेक्स्ट है 58 मलिका के भीतर की टुटन के ले खुद को जिम्मेदार किसके द्वारा माना गया था कालिदास की द्वारा माना गया था option a इसका सही आंसर है 59 कामिनी के शृधा को देखते हुए मनु को वै लगती है क्या लगती है तो तरंगों में फैंकी मनी के बराबर तो option a इसका राइट आंसर है next 60 कोशन है यह निमलिकित में से पहले हुए तो पहले कौन से हुए थे इसका राइट आंसर दंडी रहेगा option number a तो यह हमने 60 कोशन तक कवर कर लिया है first 20 कोशन हमारे बीड प complete 40 कोशन को हम एक बार फिर से discuss करेंगे यहां तक जितने कोशन आपको कराएगे वो आपके सही हो जो आपके doubted question उनको जल्दी ही में उनको solve करके जो है वो आपके लिए एक answer की जो है वो complete answer की में आपको provide करूँगा और तो आप देख सकते हैं किस level के exam जो है वो पूछे जा अगर मैं बात करूँ जितने भी exam होने तो उनके level की आपको जो है वो त्यारी करनी है तो I hope यहां तक सभी answer आपके सही है तो first 60 question हमने discuss कर लिए है first and second part में जल्दी इसका third part में आपके साथ लेके आऊँगा वीडियो के साथ आप बने रहें चैनल को जरूर subscribe कीजिए जहिंद जही माचल